आज मध्ध प्रदेश के लिए एक अईतिहासिक दिन है क्योंकि भारती माननिय राष्ट्रपती श्रीमती द्रौपदी मुर्मुजी के करकमलों द्वारा 417.5 एक करोड रुपाई की लागत से बनने वाली सड़क परियोजना का वर्चुल शिला न्यास किया है राष्ट्रिय राजमार्क 46 पर राता पानी खंड जो अब्दुल्ला गंज से बैतूल इंटर कॉरिडोर मार्क का हिस्सा है के 12.38 किलोमीटर चार लेम चोड़ी करण से भोपाल, होशंगाबाद, बैतूल और नागपुर के बीच कनेक्टिविटी बेहतर होगी इससे यात्रा सुगम होगी और इस क्षेत्र में सामाजिक आर्थिक सम्रिद्धी और खुशहाली आएगी